स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नेता हमारे प्यारे खारे करता भाईयों और बेहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका इस पवित्र भूमी में बहुत-बहुत स्वागत आपने सुबह सुबह यहां आकर अपना समर्थन दे कर हमारी मदद की इसके लिए मैं आपको सबको धन्यवाद करना चाहता हूँ कुछ महीने पहले हमने यह यात्रा कन्या कुमारी में शुरू की और अब तकरीबन तीन हजार किलोमेटर यह यात्रा चल ली है कश्मीर तक जाएगी स्री नगर में यह यात्रा कतम होगा देश में नफरत हिंसा का महोल फैलाया गया है बीजेपी के लोग आरेसेस के लोग देश को बाटने में लगे हैं एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने में लगे हैं एक जात को दूसरी जात से भाशा को दूसरी भाशा से लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने देश का महल बिगार दिया है तो हमने सोचा था कि देश को एक दूसरा रास्ता भी दिखाना चाहिए महबत का एकता का भाईचारे का और इसलिए हमने ये यात्रा शुरू की जब यात्रा शुरू की थी केरल में टमिल नाडू में शुरू की हमारे जो प्रेस के मित्र है मित्र कह देता हूँ मगर हमारी बात तो रखते नहीं है कभी प्रधान मंत्री का चहरा दिखाते हैं 24 घंटे विरोजगारी की बात नहीं रखते मेंगाई की बात नहीं उठाते तो इन्होंने कहा कि देखिए यह यात्रा जो है यह टमिलनाडू में केरला में सफल हो जाएगी मगर जब यह करनाटक पहुँचेगी तो यह फेल होगी बीजेपी की सरकार है वहाँ पर रिस्पॉंस नहीं मिलेगा करनाटक में गए केरल से टमिलनाडू से बहतर रिस्पॉंस फिर उन्हें कहा बीजेपी के लोगों ने भी कहा हाँ ठीक है करनाटक तो साउथ इंडिया है महराष्टरा में रिस्पोंस ने महराष्टरे माए और जबर्दस रिस्पोंस फिर कहा ठीक है महराष्टरा में हो गया हिंदी बेल्ट में तो नहीं होगा मध्य प्रिदेश में महराष्टा से भी बहतर रिस्पॉंस फिर का ठीक है हिंदी बेल्ट में रिस्पॉंस हो गया आगे नहीं होगा हरियाना में नहीं होगा हरियाना में उससे बहतर और अभी हुड़ा जी ने कहा कि पंजाब में हर्यारा से भी बहतर रिस्पंस होने वाला है और इसका कारण है कारण है कि ये जो बीजेपी के लोग नफरत फैला रहे हैं डर फैला रहे हैं हिंसा फैला रहे हैं ये इस देश का तरीका नहीं है इस देश का इतिहास नहीं है इसे देश की हिस्ट्री नहीं है ये देश भाई चारे का देश है एक्ता का देश है इजज़त का देश है रिस्पेक्ट का देश है और इसी लिए यातरा सफल हो रही है लोगों ने कहा की लेखिए कॉंग्रेस पार्टी कि नेता तीन हजार किलोमेटर चल रहे है और जहाभी मैं जाता हूँ मैं कहता हूँ कि ये कोई बड़ी बात नहीं है पंजाब का हर एक किसान हर एक किसान हमसे जादा चलता है ठीक है वो कन्या कुमारी से कश्मीर तक नहीं चलता है मगर वो अपने खेट में रोज चलता है मंडी तक पैदल जाता है खाद खरीदने पैदल जाता है बीज खरीदने पैदल जाता है तो हमने कोई बड़ा काम नहीं किया है ये पुरा हिंदुस्तान ये काम करता है इंसर को बिच रखता है सीखने को बहुत मिला किसानों से बात हुई छोटे दुकानदारों से बात हुई मजदूरों से बात हुई बेरुजगार युवाँं से बात हुई माताए बहनों से बात हुई और जो आपका ग्यान है उससे बहुत समझने को मिला इसके लिए मैं सब को धन्यवाद करना चाहता हूँ और ये जो हमारी यात्रा है इसमें हम लंबे भाशन नहीं देते हैं ये बोलने की यात्रा नहीं है ये सुनने की यात्रा है सुबह हम 6 बज़े उठते हैं पैदल चलते हैं तकरिबे 25 किलोमेटर यहाँ पे शाइद 7 बज़े यात्रा शुरू होगी और हम 6-7 गंटे आपकी बात सुनते हैं और फिर चलने के बाद 10-15 मिनट हम अपनी बात रखते हैं तो इस यात्रा का स्पिरिट सुनने का है बोलने का नहीं है और हमें लगा की हिंदुस्तान में जो सबसे बड़े मुद्दे हैं नफरत, हिंसा, बेरोजगारी, महंगाई इन चीजों को यह यात्रा उठाए और इन के खिलाफ यह यात्रा लड़ाई लड़े आपने अपनी शक्ती दी आपसे अगले 10 दिन हम बाचीत करेंगे, मिलेंगे, खले लगेंगे आप सुबह सुबह आए, इसके लिए दिल से फिर से धन्यवाद नमस्कार जैहिं मैं हुन बेंती करूंगा